नमस्कार दोस्तों, क्विक SMART EDUCATION में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अनु गोयल और आज मैं आप लोगों के लिए मैथ्स की एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिक लेकर आई हूँ, जिसके थ्रू हम परसेंटेज के क्वेश्चंस को बड़े इजीली कम से कम टाइम में सॉल्व कर पाते हैं, क्योंकि आपके ये बेसिक टॉपिक जैसे कि परसेंटेज, रेशियो एंड प्रपोर्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। इनका यूज़ हर एक क्वेश्चन में होता ही है। काफ़ी हद तक हम क्वेश्चन इनके थ्रू जो है ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको ये अच्छे से क्लियर होने चाहिए, इनके छोटे-छोटे कंसेप्ट आपको पता होने चाहिए कि किस तरीके से क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व किया जा सकता है। बस इसी तरीके की एक ट्रिक की आज हम बात करेंगे, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे कि, कि किस तरीके से अगर हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है या फिर कोई भी आपको वर्ड प्रॉब्लम आती है उसके अंदर इस तरीके का परसेंटेज आ जाती है तो उसको आपको किस तरीके से हैंडल करना है। क्योंकि स्टूडेंट्स कई बार ऐसा करते हैं कि इन टाइप की जो परसेंटेज को सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, क्योंकि उनको सही प्रोसेस जो है पता ही नहीं होती। तो चलिए, सबसे पहले अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हमें भी मोटिवेशन मिलती है। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें ट्रिक की, हमारे पास सबसे पहले अगर हमें कोई कोई क्वेश्चन इस तरीके से आ जाता है 26% ऑफ 84, ठीक है, आप सबसे पहले क्या करोगे इस क्वेश्चन में, आप निकालोगे 26% ऑफ 84 निकालने बैठ जाओगे और आपसे नहीं निकलेगा, क्योंकि आप क्या करोगे 26% को इस तरीके से कुछ निकालने की कोशिश करोगे, 26 बाय 100 ऑफ 84, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, आपका टाइम जो है काफ़ी यहाँ पर वेस्ट हो जाएगा। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल ऑरली होने वाला है, ठीक है। ऑरली इस टाइप के क्वेश्चन को हम कर सकते हैं, no need of copy and pen. और वो हमें किस तरीके से करना है, देखिए इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। हमें क्या करना है, 26% है ना, तो इसको तो हम इस तरीके से भी तोड़ सकते हैं ना, 25 प्लस 1, क्योंकि 25 प्लस 1 क्या होता है, 26 ही होता है ना। सिर्फ आपको समझाने के लिए ये स्टेप कर रही हूँ, क्योंकि आप लोग तो ये वाली चीज़ क्या है माइंड में ही कर लेंगे। अब देखिए, हम इसको 25% को अलग-अलग के हिसाब से रख लेते हैं, जैसे कि 25% ऑफ किसका ले लेते हैं, 84 का, प्लस, प्लस हम क्या कर लेते हैं, 1% ऑफ 84 का, ठीक है। आपके माइंड में ये चीज़ हो जानी चाहिए कि 26% है, यस, इसको हम ऐसे तोड़ सकते हैं और अलग-अलग कर सकते हैं। अब देखिए 25%, 25% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, 25% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, 1/4, क्योंकि 25% मतलब 25/100, तो किसके बराबर होगा कटिंग करके 1/4। ये आपको फ्रैक्शन वैल्यू अच्छे से याद होनी चाहिए, जितनी आपको फ्रैक्शन वैल्यू अच्छे से लर्न होंगी उतने ही ये क्वेश्चन जो है अच्छे से सॉल्व हो जाएँगे। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, 1/4 को मल्टीप्लाई करेंगे 84 से, तो यहाँ पर कटिंग हो जाएगी 2 1, ठीक है। 1%, 1% मतलब 1/100 ऑफ किसका, एट्टी फोर का। मतलब यहाँ पर जब हम मल्टीप्लाई करेंगे दोनों को तो ज़ीरो पॉइंट एट फोर आ जाएगा। Zero point eight four plus twenty one तो कितना आ जाएगा? Twenty one plus point eight four. ये सारी चीज़ें आपके माइंड में हो जानी चाहिए, आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आपके स्क्रीन पर ये वाला क्वेश्चन आएगा, कुछ भी ऐसे तरीके की परसेंटेज आएगी, तभी आपके माइंड में चलेगा हाँ twenty five percent plus one percent, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट को हम क्या बोल सकते हैं, वन बाई फोर। तो वन बाई फोर इतनी ईजी कटिंग है, आपके माइंड में हो जाएगी। Four two the eight, four one the four, मतलब twenty one, twenty one plus क्या हम करेंगे, one percent of eighty four, किसी भी चीज़ का वन परसेंट क्या हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट एट फोर हो जाएगा, तो two twenty one point eight four आपके पास यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, अगर हम सेकेंड ट्रिक की बात करें तो सेकेंड ट्रिक हमारी यहाँ पर कारगर होगी। अब देखिए, अगर हमें क्वेश्चन इस तरीके से आ जाता है कि 56 परसेंट ऑफ 450, अब देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें 56 परसेंट, तो 56 परसेंट को निकालना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा। 56 परसेंट को निकालना डिफ़िकल्ट है, जबकि 450 परसेंट को निकालना ईजी है एज कंपैरिजन टू दिस. हमेशा याद रखिएगा कि ए परसेंट, ठीक है, ए परसेंट ऑफ बी किसके इक्वल होता है हमेशा, बी परसेंट ऑफ ए। ठीक है, मतलब चाहे ए का परसेंट कर दीजिए और बी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, चाहे बी का परसेंट करके ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक ही बात है। अगर मैं बात करूँ जैसे कि पाँच परसेंट ऑफ किसका है, पाँच परसेंट ऑफ कुछ भी एट्टी का है, ठीक है, मतलब पाँच का परसेंट कर लीजिए, फाइव बाई हंड्रेड, उसको एट्टी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, या फिर आप क्या कर दीजिए एट्टी परसेंट, मतलब एट्टी बाई हंड्रेड कर दीजिए और फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक ही बात है ना दोनों की। तो इस तरीके से कैसे भी हम कर लीजिए, दोनों की एक ही बात होती है। तो इस तरीके से अगर हमें इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन देखने को मिलता है, हमें पता है फोर फिफ्टी का परसेंटेज करना ईजी है, क्यों? किसी क्योंकि हम इसे तोड़ सकते हैं four hundred plus fifty, four hundred percent. अब देखिए फोर हंड्रेड जो परसेंट होगा वो किसके बराबर होगा, डिवाइडेड बाई अगर हम हंड्रेड करेंगे तो फोर के बराबर ही होगा ना। तो पहले फिफ्टी सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, ठीक है, क्योंकि हमने क्या किया फोर हंड्रेड परसेंट ऑफ किसका निकाल दिया, फिफ्टी सिक्स का। तो फोर हंड्रेड परसेंट मतलब फोर और मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, फिफ्टी सिक्स से, प्लस बाकी कितना बचा था, पचास बच गया था ना, फोर हंड्रेड तो कर दिया, पचास जो बचा उसका कर दो। अब पचास परसेंट ऑफ फिफ्टी सिक्स का हमने निकालना है। अब देखिए पचास परसेंट मतलब हाफ, किसी भी चीज़ का पचास परसेंट होता है तो वो हाफ होता है ना, तो हाफ को मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी सिक्स के साथ, तो यहाँ पर ट्वेंटी एट आ जाएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपका कितना आ जाएगा, यहाँ पर टू टू फोर आ जाएगा प्लस ट्वेंटी एट, और अगर प्लस करेंगे तो यहाँ पर आपके पास टू फिफ्टी टू आ जाएगा। बहुत ईजीली निकल आ जाए निकल जाएगा ये, आपकी आधी कैलकुलेशन जो है माइंड में ही हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब देखिए इस टाइप का अगर आपको आ जाता है Eight fifty six of twenty five. अब देखिए आप इसका परसेंटेज, अगर आपकी स्क्रीन में क्वेश्चन आएगा तो आपको अगर ये कंसेप्ट नहीं पता होगा तो आप क्या करोगे, एट फिफ्टी सिक्स परसेंट निकालने बैठ जाओगे, लेकिन नहीं, हमें ऐसा नहीं करना है। हमें क्या कर देना है, twenty five percent of eight fifty six. तो ट्वेंटी फाइव परसेंट किसके बराबर होता है, वन बाई फोर की, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई फोर, क्योंकि ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड किसके बराबर हो जाएगा, कटिंग करके वन बाई फोर ऑफ किसका, एट फिफ्टी सिक्स का। बस यहाँ पर आप कटिंग कर लीजिए और आपका टू वन फोर यहाँ पर क्या आ जाएगा आंसर। बहुत इजी था। अब देखिए अगर आपको इस तरीके से सिंप्लीफिकेशन आ जाती है, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन आ गई तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, ऐसे ही। अब देखिए one twenty eight percent of seventy five, आपको पता है सेवेंटी फाइव परसेंट का ईजी है निकालना, तो हम सेवेंटी फाइव का ले लेंगे। अब सेवेंटी फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, थ्री बाई फोर, क्योंकि अगर हम सेवेंटी फाइव को कटिंग करेंगे हंड्रेड पर तो पच्चीस के टेबल पर पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, ठीक है, तो इस तरीके से कट जाएगा। प्लस अब 88 परसेंट ऑफ 25 है ना, तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, 25 परसेंट कर देंगे, तो 88 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसकी 25 की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई फोर, इनको कटिंग कर लीजिए, टू टू हो जाएगा, यहाँ पर भी कटिंग कर दीजिए, चार तीन बारह, चार दूनी आठ, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करोगे तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, प्लस यहाँ पर ट्वेंटी टू हो जाएगा, इज इक्वल टू। अब सामने वाली साइड को भी सॉल्व करते हैं, ये तो question mark as it is, इसको एक्स ले लीजिए, प्लस ये 25 परसेंट फिर से हम वही करेंगे, 25 परसेंट ऑफ इसका लेंगे, तो मतलब वन बाई फोर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू फिफ्टी सिक्स से, कटिंग हो जाएगी, छः चौके चौबीस, ठीक है, चौके चौके सोलह, मतलब सिक्सटी फोर, तो एक्स प्लस सिक्सटी फोर, इन दोनों को प्लस कीजिए, यहाँ जाकर माइनस कर दीजिए, छः और दो आठ, नौ और दो ग्यारह, माइनस करेंगे इनमें से सिक्सटी फोर, तो कितना आ जाएगा फोर, छः पाँच ग्यारह, फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर यहाँ पर आपका राइट आंसर आ जाएगा। बहुत ईजी हो जाएगा, लेकिन अगर आप आपको ये चीज़ें पता ही नहीं है तो आप इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दोगे। तो छोटी छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं, इन चीज़ों के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अगर आपको पता है तो क्वेश्चन वही ईजिली निकल आएगा और आपका एग्जाम भी इस तरीके से क्रैक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ये क्वेश्चन अब आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर सेवेंटी टू, यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर आ गया है ये वाला, वन मिनट सेवेंटी टू, ठीक है, forty four, four by nine percent of seventy two. Question को निकालिए, टाइम ज़रूर नोट कीजिएगा कितने कम टाइम में ये क्वेश्चन आपसे निकल पा रहा है। आज के लिए इतना ही, thank you so much. Video अच्छी लगे, ट्रिक अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.